Hi friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज पंद्रह तारीख और चौदह को मैंने कुछ भी शूट नहीं किया था। एक्चुअली करवा चौथ के दिन पानी भी नहीं ले सकते ना, रात बारह से अगली रात साढ़े नौ तक। तो फिर थोड़ा सा वीकनेस मुझे फील हुई, थोड़ा सा मुझे ऐसा लगा अंदर अंदर कुछ फीवर है। तो कल पूरे दिन मेरी ऐसे ही रही, तो मैं डाउन ही रही। हालांकि काम सारे किए, एक्सरसाइज और सब की। अभी भी मुझे सुबह डाउन लग रहा था तो मैंने सुबह भी शूट नहीं किया। तो मैंने कहा चलो अब मेरी एक्सरसाइज और सब कुछ कंप्लीट हो गई है। वॉक आज मैंने दस मिनट की की, एक्सरसाइज उतनी की जितनी मैं करती हूँ, क्रंचेस भी उतने ही किए। तो अब बज चुकी है नौ और मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया है, कपड़े भी चेंज कर लिए हैं। अब मैं सफाई पे लगूंगी क्योंकि कल तबीयत ख़राब होने की वजह से घर उतना सेट नहीं है। और कल इनके आने का ही बस वेट करी थी कि कैसे आएँ और इनको खाना खिला के जल्दी से सो जाऊँ। तो मैं जल्दी से सो गई थी इनके आते ही, इनको खाना खिला के, और बस मैं तो सो गई थी। और ये लेट नाइट तक थोड़ा सा बारह बजे तक शायद काम किया होगा इन्होंने। तो बस अब मैं सफाई स्टार्ट करती हूँ। और सफाई से पहले दूध का जो बर्तन होता है उसमें खुरचन बच जाती है, उसमें बेसन डाल के एक बार उपटन बना लूँगी, अपने फेस पे लगा लूँगी और बस उसके बाद एक पंथ दो काज हो जाएंगे। घर की हालत दिखाती हूँ। तो ये देखिए कुछ इस तरीके का हाल है घर का। और पूरे घर की वापस से क्लीनिंग होनी है क्योंकि ये लोग जाते हैं तो इस तरीके का हो जाता है। कल ये लोगों को कुछ आज एक्टिविटी है तो कुछ ले जाना, तो वो चीज़ें भी उधर उसने रख दी हैं। और यहाँ पे भी देखो ऐसा हो रहा है, तो पूरे घर का ना हाल ख़राब है। और deep cleaning अब वापस मांग रहा है क्योंकि मैंने पहले ही कर ली थी, तो किचन की भी अब deep cleaning चाहिए। तो ये देखिए किचन का भी ये हाल हो रहा है टिफ़िन वगैरह बनाने के बाद। तो देखो इस टाइम पे ये हाल है। जिस टाइम मेरे माइंड में थी पॉजिटिविटी या दिवाली को लेकर थोड़ा सा, तो मैंने उस टाइम पे थोड़ी सी ये रूम की वो रूम की ऐसे करके क्लीनिंग deep cleaning कर ली थी। ये मैं बना के आ गई हूँ। तो आ, फिर क्या हुआ कि अब कुछ मतलब कोई उमंग और कुछ वो रह रही नहीं है, दिवाली का कुछ वो नहीं हो रहा है, वरना मैं बहुत, क्योंकि इस बार कलर वलर और कुछ नहीं हुआ तो कुछ नयापन मुझे लग नहीं रहा है, तो इस वजह से। तो बस अब वापस से थोड़ी बहुत क्लीनिंग करूँगी। कल संडे है, मैंने इनसे बोला है कि मैं अकेले तो उतना मैं कैसे करूँगी। तो अब सात दिन रह गए हैं धनतेरस पे, तो मैंने कहा चलो बाथरूम वगैरह तुम थोड़ा सा मुझसे करवा देना और ताकि थोड़ा सा मुझे हेल्प हो जाए। और बस फिर कल मंदिर की भी करनी है, सब कुछ करना है, तो फाइनल वाली क्लीनिंग कर देंगे एक दो दिन में। और फिर दिवाली का कुछ शगुन का बनाना हुआ तो बना लूँगी, क्योंकि मुश्किल है और दिवाली के टाइम पे भी प्रॉब्लम होगी। आ, तो इस वजह से उस टाइम पे मैं बना पाई नहीं बना पाई, ये रहेगा, पीरियड्स भी हैं तो इस वजह से। तो देखते हैं क्या होने वाला है इस दिवाली। तो चलो मैं ये लगाती हूँ फिर सफाई। तो ये मैंने लगा लिया है। सबसे पहले कपड़े मशीन में डाल देती हूँ, फिर मैं सोची हूँ जाले वैसे है नहीं, लेकिन एक बार फिर से घुमा देते हैं वो जाले वाला पूरा इस रूम में भी, इस रूम में भी, और सब जगह घुमा देते हैं। तो और कल इनके साथ मैं बालकनी की और ये मंदिर और रीलू के रूम की करूँगी और बाथरूम ये कर लेंगे एक, और एक मैं कर लूँगी अगर ये माने तो। ये थोड़ा सा संडे को मानते मुश्किल से है, संडे को एंजॉय करना चाहते हैं, घूमना फिरना चाहते हैं, खाना पीना चाहते हैं, तो देखते हैं क्या रहता है। लेकिन दिवाली सर पे है तो इसलिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो चलो मिलके सफाई करते हैं। कई लोग बोलते हैं ना कि आप हमारा एनर्जी टॉनिक को आपको है ना देखकर काम करने का मन करता है, एनर्जी आ जाती है। चलो एनर्जी लो मुझसे। आज मैं आज के दिन में ढेर सारा काम करने वाली हूँ, ढेर सारा काम। मैंने इतना सोचा नहीं था कि वापस से मैं ये पंखे वंखे कर दूँगी, जाले वाले कर दूँगी या कुछ किचन की भी मैं deep cleaning से कर दूँगी, लेकिन फिर जैसे ही मैं स्टार्ट हुई मैंने कहा चलो यार कर ही देते हैं, अब सात दिन के करीब बचे। नेक्स्ट डे मेरी कुछ और प्लानिंग थी, तो आज का दिन मैंने बहुत सारा काम किया था और उस पूरे व्लॉग को मैंने शूट किया और उसको मैंने दो हिस्सों में बांटा है। तो एक फर्स्ट पार्ट ये है और सेकंड पार्ट मैं बाद में शेयर करूँगी। तो ये देखो आज के दिन पे अभी मैंने सोचा था ये सारे जाले वाले कर दे रही हूँ और फिर किचन की भी करूँगी और फिर बाद में छत भी मुझे करनी थी, तो मुझे ना आ, ये भी करने थे, ये गेट वेट। अब देखो टाइम आ गया था इसलिए तो यहाँ पे पूरे वापस से जाले वाले किए। देखो आजकल जाले बहुत जल्दी लगते हैं, तो फिर वो वापस मैंने किए, वैसे वाले नहीं लगते, वो छोटे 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 होते हैं ना वो, तो ये सारा <laughs> मुझे ही करना पड़ता है। इनका वेट करूँ ना तो फिर वो नहीं हो पाता, और इनसे कहती हूँ तो ये थोड़ा सा धीरे धीरे करते हैं, वो थोड़ा सुनते थोड़ा लेट है। कोई मैं बीस बार करूँगी और फिर मुझे कोई गुस्सा आ जाएगा तो वो करते हैं। उनको जो करना होता है ना जैसे वही करते हैं। तो मैंने बोल आके आएंगे तो बोलूँगी ज़रूर कि भाई थोड़ा सा करवा देना कल। तो ये पर्दे मैंने सारे उतार दिए थे, मैंने कहा चलो धो ही लेते, क्योंकि मैं काफ़ी दिन से इनसे बोल रही थी, पैलमेट नहीं था, टूट गया था, एक तो टूट ही गया था, तो वो इलेक्ट्रिशियन को बुलाया, उनसे ही करवाया।
और फिर पर्दे भी मैं बोल रही थी उतार दो उतार दो, तो पर्दे भी फिर मैंने कहा मैं ही उतार लेती हूँ, उनको बोलूँगी कब बोलूँगी कब धुलेंगे ऐसे करके। तो इस रूम के तो मैंने कहा चलो कर लें। और ये देखो बार बार मैं ये सब सेट करने आ रही हूँ, तो ये बहुत एक मुश्किल का काम है कि आप, आप काम कर रहे हो भारी वाला और उसमें आपको वीडियो भी शूट करनी है, आपको पहले तो ऑन करना है कैमरा, फिर आपको पता है इतना आपने शूट कर लिया, फिर आप ऑफ करने जाते हो, तो एक बहुत मेहनत का काम है ये, बहुत ईजी नहीं है। देखने में आपको चौदह मिनट का ये व्लॉग लगेगा, इसको बहुत कट करके मैंने बहुत छोटा किया है। ये व्लॉग करते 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 तीस से बत्तीस मिनट का बन गया था, फिर सारा कट किया, फास्ट फॉरवर्ड किया, तब जाके चौदह साढ़े चौदह मिनट का बना है। और ये काम एक घंटे दो घंटे का नहीं था, ये काम आप सबको ही पता है, आप सभी घर पे करते हो कि ऐसा वाला काम तीन से चार घंटे पाँच घंटे भी लग जाते हैं इतनी सफाइयाँ करने में। तो मैंने सोचा था नॉर्मल ही करूँगी आज, लेकिन नॉर्मल नहीं, फिर मैंने कहा यार पूरी ऐसी deep cleaning ही कर देती हूँ। तो अब ये फाइनल वाली ही मैं समझूंगी, नेक्स्ट डे मैं फिर बाथरूम वगैरह कर लूँगी, मंदिर करना है, इलू का रूम करना है, ऐसे करके थोड़ा सा इनसे हेल्प ले लूँगी, क्योंकि आज के दिन पे मैंने इतना काम किया है ना, इतना काम किया है। तो हुआ क्या था, करवा चौथ वाले दिन मैं जब पुए बना रही थी ना, तो मेरे हाथ में गरम तेल उछल गया था और मेरी एक उंगली जो है ना बीच वाली वो जल गई थी बुरी तरीके से। अब काफ़ी मैंने कोशिश की कि फफोला ना हो ना हो, लेकिन वो फफोला क्या आप लोग क्या कहते हो मुझे नहीं पता, वो मेरे उंगली पे उठ ही गया था। और फिर इत, उसके बाद इतना काम करना ना, उसके बाद वो इतना फूटा है ना, इतना फूटा है, उससे खून निकला है, पानी निकला, बहुत निकला। और इतना काम करते हुए राइट हैंड मेरा जला था। तो फिर इस वजह से ना इतनी बार मेरे लगी है ना आज के दिन पे, इतनी बार लगी है, खूब चिल्लाई भी मैं आ आ करके, लेकिन वो काम तो देखो आपको करना ही है, और फिर आ, नहीं तो कौन करेगा। तो बस ये आके भी मैंने जाले वाले कर दिए थे। तो बस फिर ना मैंने क्या किया कि पहले इसीलिए यहाँ की घर की ना ये दो रूम की सफाई कर ली। फिर क्या किचन में टाइम लगने वाला था, किचन पे मुझे डब्बे वब्बे भी करने, देखो मैंने ग्रॉसरी भर ली थी और उस टाइम पे भी मेरे पास दो दो से तीन व्लॉग रखे थे, तो मैंने डब्बे धोने या डब्बे भरने की ग्रॉसरी ऑर्गेनाइजेशन की इस मंथ वीडियो नहीं बनाई थी। तो अब दोबारा से देखो छः सात दिन में क्या होता है ना कि धूल मिट्टी आ ही जाती है, तो वो वापस से मुझे डब्बे वगैरह ना पोंछने थे, तो वो सारा करना था। ये वाली जो स्टैंड है इसको भी डीप deep cleaning आपको पता ही है मेरी किचन की पहले ही हो चुकी थी, तो अब हल्का हल्का वाली deep cleaning होगी, तो मैंने इसको पोंछ दिया है गीले सूखे कपड़े से, फिर बस बर्तन लगा देंगे। और डब्बे करने थे, सब कुछ करना था। अभी इसके बाद भी होगी, क्योंकि देखो अगर मैंने दिवाली का कुछ बनाया, अगर के शगुन का बनाया, बनाऊंगी खैर शगुन का, तो फिर वो वापस से फैलनी है किचन, क्योंकि जब आप ये सब कुछ बनाते हो ना तो बहुत बिखरती है किचन।
तो तब फिर एक बार मुझे करनी पड़ेगी इसको। तो ये भी किया। तो इस टाइम पे मेरे सबसे ज़्यादा लगी किचन क्लीन करते वक्त सबसे ज़्यादा मेरे हाथ में चोटें आई हैं, मेरा फफोला बार बार फूटा है ऐसे करके। और फिर पूरे ही दिन मैंने आज काम किया था, वो नेक्स्ट पार्ट आपको बाद में देखने मिलेगा। तो यहाँ पे किचन की भी हो जाएगी, देखो घर की हो ही गई, किचन की भी हो जाएगी। और फिर ईलू के आने तक का टाइम पे फिर मैं मेरे को नहाना भी था दोबारा से, क्योंकि सुबह सुबह तो मैं नहा लेती हूँ, कार्तिक स्नान करती हूँ तो तुलसी जी में दिया विया करना और करके। तो फिर गैस वैस किया। गैस देखो इतना रोज़ रोज़ आप इतना साफ़ कर लोगे ना इसको, लेकिन बार बार होता है क्योंकि गैस पे ही काम होता है सारा, है ना। तो गैस तो रोज़ डेली तीन चार बार कर लो ना तब भी नहीं होता है साफ़, मतलब बार बार ही ख़राब होता है। यहाँ पे ये जितने भी थे मेरे सैंडविच मेकर हैं, मेरा टोस्टर है, मेरा इंडक्शन है, ये सब कुछ भी क्लीन करूँगी। इसकी जो बास, इनको ना बास्केट में रख रखा है इसीलिए कि जब कभी भी यूज़ लेना हो इसको सरकाया और बस लिया और कर लिया। तो ऐसे करके पहले तो मैंने सोचा था ये इनकी जिस दिन छुट्टी होगी ना तो उस दिन फिर कर लेंगे मिलके, लेकिन फिर इनकी जब छुट्टी होती है तो मार्केट का काम भी रहता है, तो आ, फिर थोड़ा बहुत इनके ऊपर फिर थोड़ा बहुत छोड़ती हूँ मैं, मैं ही कर लेती हूँ सारा। और ऊपर चढ़ने का हुआ, जो भी करने का हुआ भाई, तो मैं खुद ही कर लेती हूँ। कोशिश यही रहती है कि मैं जब तक शनिवार तक सब कुछ मैं घर का निपटा लूँ ना, सफाइयाँ और सब कुछ, तो फिर संडे को मार्केट का हो जाए, क्योंकि छः दिन ये भी बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, मैं भी बहुत ज़्यादा बिजी रहती हूँ, और फिर संडे का दिन मार्केट में बिजी रहता है हमारा, कि मार्केट के कई काम करने होते हैं। और अभी तो दिवाली है तो हालांकि मुझे बहुत कुछ ख़रीदना था, बहुत कुछ मैं सोच रही थी कि इस बार कलर वलर नहीं करवाए तो घर की ज़रूरी चीज़ें ना ख़रीद लेती हूँ। फिर मेरा ज़रा भी मन नहीं हुआ, मन ख़राब होना तो आप कुछ भी नहीं कर पाते हो, दिल में अटक जाती है कोई चीज़ मुझे अटका रही है कि मैं नहीं कर पा रही हूँ। मैंने करवा चौथ का गिफ्ट लेना था, मैंने सब कुछ कार्ट में डाल रखा था, मीशो में भी मैंने कई जो मल्टीपर्पज़ वाली ड्रॉर्स हैं वो सब कुछ मैंने कार्ट पे डाल रखी थी, लेकिन कहीं ना कहीं कोई चीज़ मुझे अटका रही है, मेरा मन नहीं कर रहा है, मेरा मन उतना खुश नहीं है, तो मैं वो शॉपिंग उतनी नहीं कर पा रही हूँ। मैं सोची थी कि मैं कर लूँगी कर लूँगी, बीच में मैंने की भी थी, बीच में मैंने कई चीज़ें बनाई भी थी दिवाली की दिए वगैरह, लेकिन अब उसके बाद मैं ऐसी ठप हुई कि मेरा मन ही नहीं किया कि मैं कुछ करूँ नया, तो इसलिए। लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत कर ले रही हूँ, क्योंकि दिल के अंदर दुख हो ना तो आप बाहर से कितना ही खुद को खुश दिखा लो, लेकिन अंदर तो आप खुद ही जानते हो ना क्या फील होता है। तो फिर थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत बस शगुन का ही कर रही हूँ। सोच रही हूँ जो भी कुछ लेना हुआ करना हुआ फिर दिवाली के बाद ही करेंगे। दिवाली की खुशी ऐसी कोई ख़ास है नहीं इस बार। और इस बार मुझे ये बेड वगैरह भी बदलने थे, फर्नीचर बदलना था, मैंने सोचा था नेक्स्ट दिवाली बदलेंगे, बट वो भी नहीं कर पाई मैं। मेरा दिमाग नहीं चल रहा है, पता नहीं शॉपिंग में क्यों नहीं चल रहा है। जाती हूँ करने के लिए लेकिन उतना कुछ मैं नहीं ले के आ पाती हूँ जितना मैं सोचती हूँ।
तो यहाँ पे ना मैंने वॉश बेसिन भी ना बाद में फिर साफ़ कर दी थी। तो जो बाथरूम रहेंगे दो और मंदिर और इलू का रूम, ये पोर्शन बचेगा। छत आज मैं जहाँ तक संभव हुआ आज शाम में छत कर दूँगी और मैं गेट भी कर ही लूँगी। तो ये देखिए किचन तो क्लीन कर दी है, एक दिन करो अगले दिन वापस वही हाल हो जाना होता है वैसे तो, लेकिन दिवाली तक फिर हल्का फुल्का हल्का फुल्का करती रहूँगी।
तो घर तो क्लीन हो गया है, किचन क्लीन हो गई, पोछा लगाना है। और ये देखिए कपड़े मुझे समेटने हैं, वो मैं करूँगी अभी पोछा लगा के। फिर मुझे नहाना भी है फटाफट, इतना काम करते करते टाइम हो गया है, ईलू के आने का डेढ़ बज चुकी है। तो इस रूम की हालत कुछ ऐसी है अभी, जब तक पर्दे वर्दे और नहीं होंगे और ये सब कुछ नहीं होगा तो ये लगेगा नहीं कि हाँ, हाँ यहाँ कोई रहता है। <laughs> और आवाज़ गूंजने भी लगी है जैसे ही पर्दे हटे। तो बस इसको ये सारी चीज़ें सेट करनी है। अब ये कहीं रख देती है, कहीं रख देती है, ये भी यहाँ से हटाऊँगी मैं, ये कूलर भी मैं भी यहाँ से हटाऊँगी। तो देखते हैं कल देखते हैं इसके पापा के साथ, अगर मान गए तो करेंगे। तो पर्दे आज धुल गए तो मशीन में डाल दूँगी, वरना हाथ से तो मुश्किल है। तो बस ये सब करना है।
तो बाहर कपड़े सुखा के आ गई थी और, और बहुत पुराना सा एक मैंने ना टॉवल निकाला था, क्योंकि वो जो पोछे हैं ना, पोछों से नहीं उतना साफ़ होता है और टॉवल वाले पोछों से बहुत साफ़ हो जाता है यार। तो मैंने क्या किया, आधा कर लिया इसको और अभी एक कर लिया, एक से और कर लेंगे। तो बहुत अच्छा पोछा लगा था इससे। तो इस व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.